सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे और होना भी चाहिए। तो दोस्तों आज के टाइम पे airtel का नेटवर्क बहुत ही ज़्यादा ख़राब चल रहा है, जिसके कारण दोस्तों आपका airtel का इंटरनेट स्पीड बहुत ही ज़्यादा स्लो देखने को मिल रहा है। और दोस्तों अब तो ठंडी के मौसम चल रहा है, जिसके लिए बहुत सारा लोग घर में ही रहता है और घर में भाई इंटरनेट चलने का नाम ही नहीं लेता है। तो दोस्तों टेंशन की कोई बात नहीं, मैं इसलिए आप लोगों के लिए लेके आया हूँ airtel सिम का एक हाई स्पीड APN सेटिंग। अगर दोस्तों इस APN सेटिंग को आप आपका फोन में सेट करोगे तो आपका इंटरनेट स्पीड हाई स्पीड में चलना शुरू कर देगा। तो इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक वॉच कीजिए और अगर आप हमारा चैनल पर पहली बार आया है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, इसी तरह का और भी हाई स्पीड APN सेटिंग का वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों चलिए बिना टाइम गवा के इस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो airtel का APN सेटिंग को सेट करने के लिए सबसे पहले आपका मोबाइल का मेन सेटिंग्स में आपको चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पर SIM cards and mobile network करके जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर दो सिम शो हो जाएगा, तो इनमें से आपका जो airtel का सिम है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको एक्सेस पॉइंट नेम करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको APN पे लेके आ जाएगा। आपका फोन का जो डिफॉल्ट APN सेटिंग है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, तो उसको आपको यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके रीसेट कर लेना है। रीसेट करने के बाद दोस्तों न्यू APN सेट करने के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है, इस न्यू APN का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपका सामने एक एम्प्टी फॉर्म दे देगा। तो मेरा वीडियो को देख के सेम टू सेम आपको भी इस फॉर्म को आपका फोन में same to same fill up कर लेना है। तो दोस्तों ऊपर जो आपको यहाँ पर नेम का ऑप्शन दिख रहा है, इस नेम का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है airtel. Airtel का ए कैपिटल लेटर पे लिखना है। उसके बाद दोस्तों एक स्पेस देना है और आपको यहाँ पर डाटा टाइप करना है। डाटा का डी यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। तो इस तरीके से आपको airtel स्पेस डाटा लिख के ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है APN का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पर इस APN का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर पे टाइप करना है airtel. Airtel लिखने के बाद इसके साथ ही आपको टाइप करना है 5G और जी यहाँ पर दोस्तों कैपिटल लेटर पे होगा। इस तरीके से आपको airtel 5G लेके यहाँ पर भी ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है प्रॉक्सी ए नॉट सेट रखना है, उसके नीचे है पोर्ट ए बी नॉट सेट रखना है, उसके नीचे है यूजर नेम, तो आपको इस यूजर नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर पे टाइप करना है P R O M A X pro max. आपको यहाँ पर इस तरीके से स्मॉल लेटर पे लिख के यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है पासवर्ड का ऑप्शन ए नॉट सेट रखना है, उसके नीचे है सर्वर, तो आपको इस सर्वर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर टाइप करना है W W W dot Airtel dot I N in.
यह पर दोस्तों सारा लेटर आपको इस तरीके से स्मॉल लेटर पे लिख के यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद दोस्तों उसके नीचे है M M S C A not set रहेगा, उसके नीचे है M M S proxy A भी नॉट सेट रहेगा, उसके नीचे है M M S port A भी नॉट सेट रहेगा और नीचे जो M C C and M N C का ऑप्शन है ये आपका एरिया का वाइज ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। तो दोस्तों इस ऑप्शन को आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। नीचे आपको ऑथेंटिकेशन टाइप करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस ऑथेंटिकेशन टाइप का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फोर्थ नंबर का ऑप्शन पीएपी और सीएचएपी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है apn टाइप का ऑप्शन, तो आपको इस apn टाइप का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर पे टाइप करना है D E F A U L T, यानी कि आपको यहाँ पर इस तरीके से डिफॉल्ट स्मॉल लेटर पे लिख लेना है। लिख के ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है apn प्रोटोकॉल, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको IPv4 oblique IPv6 का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है apn रोमिंग प्रोटोकॉल का ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर भी सेम टू सेम ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है, यानी कि IPv4 oblique IPv6 select करने के बाद दोस्तों नीचे आपको BRR करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस BRR का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर आपको अनस्पेसिफाइड या फिर नॉट स्पेसिफाइड करके एक ऑप्शन टिक देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस ऑप्शन को अनटिक कर लेना है और आपको LTE से लेकर GPRS तक सारा ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों इतना सारा ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपका फोन में APN सेव नहीं होता है तो आपको यहाँ पर सिर्फ LTE ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है और ये जो फॉर्म है दोस्तों यहाँ पर फिल हो चुका है, तो इस फॉर्म को अभी आपका फोन में सेव कर देना है। सेव करते ही दोस्तों आपका फोन में airtel सिम का एक नया APN शो हो जाएगा, तो इस APN को आपको सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है और आपको यह सब बैक चले जाना है। जाने के बाद दोस्तों आपको फोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। उसके बाद आपका मोबाइल का डाटा ऑन करके इंटरनेट चलाना है। देखना आपका इंटरनेट स्पीड पहले से बहुत ही ज्यादा फास्ट चलना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों आपका इंटरनेट स्पीड अभी कितना दे रहा है नीचे मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना। अगर इस वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर देना इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। और दोस्तों अगर आप आपका इंस्टाग्राम अकाउंट का नंबर चेंज करना चाहते हो तो आई बटन में एक वीडियो है, वो देख के आप आसानी से आप आपका इंस्टाग्राम अकाउंट का नंबर चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अगला कोई नया वीडियो लेके। जय हिंद।